हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ssc stenographer 2022 के बारे में। और अगर आप shorthand को लेकर के परेशान हो या फिर final cut off को लेकर के परेशान हो तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं shorthand के बारे में और साथ में ही final cut off के बारे में भी बात करेंगे। तो लगभग अभी लास्ट एक मंथ का समय आपके पास बचा है और बस जितनी भी मेहनत आपको करनी है shorthand में आप कर लीजिए। और बाकी final cut off वगैरह देखिए, आपको इसमें दो तरह के लोग हैं। एक तो वो जो केवल स्टेनो की तैयारी करते हैं, ठीक है। एक दूसरे वो लोग हैं जो स्टेनो के साथ साथ वो अदर एग्ज़ाम की भी प्रिपरेशन करते हैं। तो अगर आपका सिलेक्शन हुआ है और आप ऐसे कैंडिडेट हैं जो केवल स्टेनो की तैयारी करते हैं, तो अगर आपका cut off में नाम है या एक मार्क्स भी एक्स्ट्रा है या cut off में नाम भी है ना लिस्ट में, तो भी आपको अच्छे से पूरा समय दे करके shorthand की तैयारी करनी है, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गए पहले कैंडिडेट। दूसरे कैंडिडेट है जो अदर एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, यानी वो स्टेनो का बस एग्ज़ाम दे लेते हैं कि बाद में shorthand देखी जाएगी। तो ऐसे कैंडिडेट के लिए मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको shorthand आती है या आपने स्टार्ट कर दिया था उसी समय पर जब आपने एग्ज़ाम दिया है, आपके अच्छे खासे मार्क्स है, तो आप shorthand की तैयारी करें। लेकिन अगर आपने shorthand नहीं सीखी या अगर आपका अन्य एग्ज़ाम का टारगेट है और आपने shorthand नहीं सीखी तो आप इतनी जल्दी नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरह के कैंडिडेट हैं। तो आप अन्य एग्ज़ाम की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं सीजीएल, सीपीओ वगैरह की, आप उस पर फोकस कर सकते हो। बाकी चॉइस आपकी है, आपको क्या करना है, ठीक है ना। और अगर आपका टारगेट है कि मुझे स्टेनो में ही जाना है, 2022 नहीं तो 2023, तो फिर आपको shorthand करनी चाहिए। अगर इस बार ठीक से नहीं हुई, देखिए ऐसा होता है कभी-कभी बहुत आसान जो है मैटर होता है तो ज़्यादा टफ भी नहीं होती। अगर आपने शुरू कर दी एग्ज़ाम देने के बाद तो आप आराम से कर सकते हो, लेकिन आपने नहीं शुरू की है और रिजल्ट आने के बाद आप स्टार्ट कर रहे हो तो, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो वो आप पे आपकी चॉइस है, आप स्टार्ट कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, क्योंकि बहुत मुश्किल पड़ेगा, इतने समय में नहीं हो पाएगी। ओके, तो आगे जो है तो इस तरह से, तो ऐसे स्टूडेंट जो स्टेनो की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसी का टारगेट है, तो आपको तो अच्छे से करनी ही करनी है, चाहे मार्क्स आपके cut off के बराबर ही क्यों ना हो। दूसरे जो स्टेनो मतलब अदर एग्जाम की भी तैयारी करते हैं और अगर उनके मार्क्स थोड़े बहुत ज़्यादा है तो आप अन्य एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। लेकिन अगर मार्क्स बहुत ज़्यादा है, cut off से काफ़ी ज़्यादा है, ग्रेड सी के आसपास है, तो आप एक बार ट्राई कर सकते हो ठीक है ना। तो एक बार आप स्टेनो में कोशिश करके देख सकते हो। तो ये रहा इस तरीके से। अब देखिए बात आती है स्पीड की, स्पीड कैसे बढ़ाए, स्पीड कैसे बढ़ाए। तो डेली आपको कम से कम तीन से चार ऐसे मैटर लिखने हैं जो जिसको आपको दस मिनट का आपने मैटर लिखा, फिर उसको दस मिनट आप रीड करो, फिर उसको ट्रांसलेट करो टाइपिंग के थ्रू, ठीक है ना। कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर आपको ट्रांसलेट करना है। तो कम से कम तीन से चार मैटर आपको डेली ऐसे लिखने हैं, इस तरह से प्रैक्टिस करनी है। और दो से तीन आपको मैटर ऐसे लिखने हैं जो आपको दस मिनट का आप लिखोगे, उसको नोटबुक पर नोट करना है, नोटबुक पर आपको ट्रांसलेट करना है, ठीक है। इस तरह से आप करो, या हो सके तो इनको भी आप कंप्यूटर पे ही कर सकते हो। लेकिन अगर आप कंप्यूटर से मतलब ज़्यादा समय देना भी सही नहीं है, आप चार तीन से चार ही कंप्यूटर पे करो, बाकी आप नोटबुक में इसको ट्रांसलेट कर सकते हो। ओके, फिर तीन से चार मैटर आपको ऐसे लिखने हैं, आपको मैटर लिखना है, उसको रीड करना है, और जो भी आप आउटलाइन बनाओगे उसको नियम के अनुसार बनाना है। ऐसा नहीं कि आपने कुछ भी बना दिया, मतलब लिखने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको पढ़ना, उस चीज़ को पढ़ना ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप पढ़ने पर ज़्यादा फोकस करो, लिख तो देते हैं लेकिन उसको पढ़ नहीं पाते, तो इसलिए आपको जो भी आउटलाइन बनानी है उसको आपको अच्छे से रूल के हिसाब से बनाना है, कुछ भी नहीं बनाना है। ओके, और उस पर आपको रीडिंग पर ज़्यादा फोकस करना है। जो भी आपने मैटर लिखा उसको रीडिंग पर ज़्यादा ध्यान दो, चाहे एक बार पढ़ो, दो बार, तीन बार, चार बार, पढ़ने पर ज़्यादा आपको ध्यान देना है। सारे के सारे जितने भी मैटर लिखोगे पढ़ना तो है ही आपको उनको। ओके, उसके बाद आप ट्रांसलेट करोगे, तो पढ़ने पर ज़्यादा फोकस करना है, आउटलाइन को रूल के हिसाब से बनाना है, जो भी छोटी छोटी चीज़ें आपको समझ के करनी है, और ये छोटी छोटी चीज़ें आपको आगे काम आती है, आपको स्पीड बढ़ाने में मदद करती है। ओके, और एक जो एक ट्रिक है, ट्रिक नहीं है ये, इसमें आपको करना ये है कि आप जो भी मैटर लिखते हो उसके जो टफ वर्ड होते हैं उसको एक अलग मतलब नोट करते हैं ना, तो आप सारे के सारे वर्ड्स जितने भी आपने मैटर लिखे हैं उसके सारे टफ वर्ड्स आप एक जगह पर नोट कर लीजिए, है ना। तो लगभग हज़ार पंद्रह सौ वर्ड या जितने भी आपको वर्ड मिले तो उसको आप अलग नोट कर लीजिए नोटबुक पर, और एक उसका मैटर बना लीजिए और उसको अपनी वॉइस में आप रिकॉर्ड करो, है ना। उसकी आउटलाइन आपको पता ही होगी, याद करनी पड़ेगी आपको। आउटलाइन, जो वर्ड की आउटलाइन आपको नहीं आती है उसकी आप आउटलाइन बनाओ। ओके, और फिर एक जगह सारे के सारे नोट करके फिर आप उसको क्या करोगे, अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करोगे। तो अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके डेली उसका आपको मैटर लिखना है। जितने भी सारे के सारे टफ वर्ड्स है इसकी आपको डेली प्रैक्टिस करनी है अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके। तो सारे के सारे टफ वर्ड आपको इस तरह से क्या हो जाएंगे, आसानी से याद हो जाएंगे।
आउटलाइन भी आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगी। ठीक है, तो तीन चार मैटर आप इस तरह से आउटलाइन के लिए, आउटलाइन के आप रिकॉर्ड कर लीजिए अपनी आवाज़ में, और जितने भी मैक्सिमम वर्ड आप इसमें लिख सको, एक मैटर में, दो मैटर में, तीन मैटर में, इस तरह से आप इसको रिकॉर्ड करके डेली आप उसको करो। अब आती है final cut off. Final cut off तो मैंने आपको बताया था कि जो अनुमान है वो ग्रेड सी की जो अभी कट ऑफ है उसके आसपास ग्रेड डी की कट ऑफ फाइनल जा सकती है, लेकिन इस बार कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि आ, हो सकता है थोड़ा सा टफ मैटर इस बार भूल जाए, ऐसा सुनने में भी आया है। तो अगर वैसा रहा तो थोड़ा सा हो सकता है कट ऑफ कम भी चली जाए। तो इस बार कट ऑफ के बारे में कुछ नहीं कह सकते, है ना, डिपेंड करता है कि आपका स्किल टेस्ट का लेवल कैसा रहेगा। तो फिलहाल तो यही था, कट ऑफ को लेकर के आपको चिंता नहीं करनी, मैंने आपको बता दिया किस तरह के स्टूडेंट को क्या करना है। तो कट ऑफ के बारे में आपको ज़्यादा नहीं सोचना, बस अपनी शॉर्ट हैंड में आप ध्यान दीजिए, बाकी जो फाइनल में होगा वो देखा जाएगा, ठीक है ना। तो ये था। तो कट ऑफ जो है अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, बाकी स्किल टेस्ट का जो लेवल रहेगा उसके हिसाब से कट ऑफ जो है डिसाइड होगी। कट ऑफ तो देखिए बढ़ेगी तो है, सैंतालीस हज़ार अगर इंडिविजुअल बच्चों की बात करूँ तो सैंतालीस हज़ार बच्चे हैं, और अगर वैकेंसी तीन हज़ार के आसपास भी है तो लगभग कई हज़ार बच्चों को बाहर करना है। तो आप खुद ही सोच लीजिए कितने हज़ार बच्चे यहाँ पर बाहर करने के लिए कितनी कट ऑफ बढ़ सकती है। ओके, अगर ज़्यादा बच्चे जो है बाहर हो गए इसमें स्टेनो के स्किल टेस्ट में तो फिर बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं बढ़ेगी, और अगर ज़्यादा बच्चे पास हो गए तो फिर तो कट ऑफ बढ़ानी पड़ेगी ना एसएससी वालों को। तो यही था इस वीडियो में। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो कमेंट करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.